शिक्षक शिक्षा के जिज्ञासुओं, नमस्कार, आपका स्वागत है डॉक्टर पवन शुक्ला एजुकेशनलिस्ट नामक यूट्यूब चैनल पर। आप जानते ही हैं कि हम लोग यहाँ जो व्यवहार निर्माण की बात है, उसके लिए जो विज्ञान कार्य करता है शिक्षा शास्त्र, उस शिक्षा शास्त्र की चर्चा हम यहाँ करते हैं। और यह भी आपको ज्ञात होगा, पिछले वीडियो के अंक से हम लोग special for UGC NET first paper के जो पैटर्न के आधार पर जो एजुकेशन से रिलेटेड मैटर्स हैं, मैं उन पर वीडियो बना रहा हूँ। और एक्सपेरिमेंटल रिसर्च का क्रम अभी चल रहा है। उसमें एक्सपेरिमेंटल रिसर्च के बाद एक रिसर्च आता है जिसे Ex-Post Facto Research कहा जाता है। Ex-Post Facto यानी उसका हिंदी है घटनोत्तर या कार्योत्तर अनुसंधान। तो घटनोत्तर या कार्योत्तर अनुसंधान शब्द से आप क्या समझते हैं, पहले ये देख लीजिए। घटनोत्तर यानी कि घटना के बाद का, अब लिखेंगे तो शायद उल्टा दिखेगा, देखिए अब घटना, घटना के बाद का, तो घटना क्या दिखा मुझे नहीं पता, उसमें क्या दिख रहा है। चलिए देखिए, घटना उत्तर जान लीजिए कि घटना धन उत्तर दो शब्दों से बना है, घटनोत्तर अनुसंधान या कार्योत्तर, कार्य के उत्तर, उत्तर माने बाद में होता है, इसको आप जानते हैं। तो घटनोत्तर या कार्योत्तर अनुसंधान का अर्थ क्या हो सकता है, जरा सा आप अपने प्रेजेंस ऑफ माइंड का यूज करिए। शब्द का जो अर्थ है उससे ही पता चलता है कि यह अनुसंधान जो होता है तो यह तब होता है जबकि वो घटना घट चुकी है, यानी बीत चुका है। तो ये अनुसंधान एक ढंग से आप देखिए तो ये घटना बीतने के बाद उसका अध्ययन कर रहा है। यह जब कोई घटना बीत जाती है तो उसके बाद अध्ययन कर रहा है। Ex post facto research non experimental research है। इसे जो है नैमित्तिक तुलनात्मक शोध भी कहा जाता है, यानी कैजुअल कंपैरेटिव रिसर्च भी कहा जाता है। या जब इसमें सहसंबंध का विश्लेषण का यहाँ उपयोग किया जाता है तो इसे सहसंबंधात्मक अनुसंधान भी कहा जाता है। इसमें क्या होता है कि आपको यहाँ कर्लिंगर की परिभाषा बताएंगे, उसके पहले थोड़ा सा मीनिंग मैं समझा देना चाहता हूँ कि एक्सपोर्ट पोस्ट फैक्टो यानी जो कार्योत्तर अनुसंधान है उससे तात्पर्य वैसे अनुसंधानों से होता है जिसमें अनुसंधान अनुसंधानकर्ता किसी प्रभाव के आधार पर उसके संभावित कारणों का पता लगाने का कोशिश करता है और इस घटना घट चुकने के बाद शोध आरंभ करता है। प्रभाव आश्रित चर होता है और जो पहले बीत चुकी घटनाएं हैं जिन्हें कारण कहा जाता है वो स्वतंत्र चर है, क्योंकि जो बीत चुका है उस स्वतंत्र चर का क्या प्रभाव पड़ रहा है उसका अध्ययन यहाँ करना पड़ रहा है। कि जैसे कि जो आप देखें कोई विशेष घटना है, परिणाम है या अन्य प्रकार का व्यवहार, इससे क्या संबंधित हो सकते हैं। आप देख सकते हैं कि जैसे भोपाल गैस कांड, जो भोपाल गैस कांड हुई, या फिर अभी जो कहीं उड़ीसा के आसपास कोई गैस लीक मामला हुआ है, तो इस तरह के इसको जब अध्ययन किया जाएगा तो वहाँ तो स्वतंत्र चर वो घट चुका है, गैस लीक हो चुकी है, जितने लोगों को नुकसान होना था वो हुआ है, लेकिन उसका इफेक्ट क्या पड़ रहा है ये देखा जा रहा है। यानी जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है वो पास्ट में चला गया, वो बीत चुका है, वो अतीत में है, और यहाँ डिपेंडेंट वेरिएबल इफेक्ट को हमको देखना है, कार्य के उत्तर का अनुसंधान है। इसकी परिभाषा दे, देते हुए इनका क्या नाम है, फ्रायड एंड कर्लिंगर महोदय की परिभाषा आपके सामने है कि घटनोत्तर अनुसंधान को एक ऐसे अनुसंधान की परिभाषा दी जाती है जिसमें स्वतंत्र चर एक से अधिक, एक या एक से अधिक स्वतंत्र चर पहले ही घटित हो चुके हैं। Ex post fact, ex post facto research का मतलब जो पहले ही घटित हो चुका है। ये देखिए, घटनोत्तर अनुसंधान को ऐसे अनुसंधान की परिभाषा दी जाती है जिसमें स्वतंत्र चर या एक, एक या एक से अधिक स्वतंत्र चर पहले ही घटित हो चुके होते हैं और अनुसंधानकर्ता प्रेक्षण का कार्य एक आश्रित चर या परतंत्र चर या परतंत्र चरों से ही आरंभ करता है। इसके पश्चात ही वह स्वतंत्र चरों के एक परतंत्र चर अथवा एक से अधिक परतंत्र चरों पर पड़ने वाले संभावित प्रभावों का आकलन करता है, प्रतिभागी रूप से करता है। इसे तुलनात्मक कार्य कारण शोध भी कहा जाता है। यह कोई घटना क्यों कैसे घटित हुई इसका उत्तर देता है। यह कोई घटना क्यों घटित हुई और कैसे घटित हुई इसका उत्तर यह देता है। तो ये घटनोत्तर अनुसंधान में आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ समझ में आ गया आपको कि जो घटना घटित हो चुकी है यह उसका उत्तर देता है कि यह क्या है, कि किस तरह घटित हुई है, इसकी बात है। अब देखिए कर्लिंगर आगे भी कहते हैं कि यह एक व्यवस्थित प्रायोगिक खोज है। यह क्या है? एक व्यवस्थित प्रायोगिक खोज। यह एक व्यवस्थित प्रायोगिक खोज है जिसमें शोधकर्ता स्वतंत्र चर पर सीधा नियंत्रण नहीं करता है, क्योंकि उनकी जो स्पष्ट स्पष्टता थी पहले ही दिखाई दे चुकी है, क्योंकि वे बदलाव के योग्य नहीं होते हैं। Ex-Post Facto Research में जो स्वतंत्र चर है वो पहले ही घटित हो चुका है और उसके प्रभाव को आपको परतंत्र चर यानी उसके प्रभाव के रूप में आपको देखना है कि आप प्रभाव क्या पड़ रहा है। इसके संदर्भ में इसका तर्काधार क्या है, इसका आधार क्या है, इस पर बात की जाए तो इस अनुसंधान में जो प्रत्यक्ष निरीक्षण संभव नहीं होता है और न ही शोधकर्ता प्रायोगिक दृष्टि से कोई हेरफेर या बदलाव या समूहों का संयोगिक चयन करने का में स्वतंत्र होता है। इसका मुख्य तर्काधार यह है कि तथ्यों एवं उनके मध्य जो संबंधों के विश्लेषण हेतु जो संप्रत्यात्मक संरचना विकसित करना, यह मुख्य इसकी तथ्य है। इसकी मुख्य तार्किक जो आधार है कि तथ्यों एवं उनके मध्य संबंधों के विश्लेषण हेतु एक संप्रत्ययात्मक संरचना विकसित करना है जो कि उसके स्वाभाविक हेर फेर के अनुकूल हो। और शैक्षिक शोध की अनेक परिस्थितियां ऐसी होती हैं जिसमें प्रयोगात्मक हेरफेर नहीं होता है, जैसे बुद्धि हो गई आपकी, अभिक्षमता, घरेलू पृष्ठभूमि, भरण पोषण, शिक्षक व्यक्तित्व, विद्यालय वातावरण आदि जो हैं, इनमें कोई हेरफेर या बदलाव नहीं किया जा सकता है। तो जिसमें हेरफेर या बदलाव नहीं किया जा सकता और उसके प्रभाव को देखना है तो वह Ex-Post Facto Research हो जाता है। इसका तर्काधार यही है कि यहाँ जो तथ्य अध्ययन किए जाएंगे उन तथ्यों के मध्य संबंधों को देखा जाएगा कि क्या रिश्ता है, और उन संबंधों को विश्लेषण करने के लिए एक विश्लेषण संप्रत्यात्मक संरचना विकसित करनी होगी और जिस जो, जो कि स्वाभाविक हेरफेर के अनुकूल हो। तो इस प्रकार इसमें स्वाभाविक अनुकूलता मिलती है कि जो बुद्धि वातावरण के बारे में बात किया आपने कि मान लीजिए अगर एक उदाहरण अभी दे आपको दे रहे हैं तो समझ में आ जाए कि जैसे Ex-Post Facto का एक उदाहरण मैं प्रस्तुत कर रहा हूं आपके सामने कि एक Ex-Post Facto शोध की व्याख्या एक उदाहरण द्वारा आप ऐसे समझ सकते हैं। मान लीजिए कि शोधकर्ता जो है फेफड़े के कैंसर का अध्ययन कर रहा है और वह ऐसे रोगियों को ऑब्जर्व करना चाहता है, ऑब्जर्व करके पहुंचता है कि जो धूम्रपान है, सिगरेट स्मोकिंग है, वह जो खांसी है इससे संबंधित है। अगर वह इस तरह की घटना देखता है तो अब वह ऐसे रोगियों को पता लगाने का कोशिश करेगा कि उससे जिसके धम जिनमें धूम्रपान की आदत हो और जो प्रतिदिन की सं, कितनी संख्या में वो सिगरेट पीते हैं आदि आदि। उसी तरह से वह यह भी पता लगाएगा कि रोगी में खांसी यदि है तो उसका स्वरूप क्या है, किस तरह का है, कितने दिनों में उसे खांस कितने दिनों में उसे खांसी है और उनका खांसी जो है सामान्य खांसी से कैसे भिन्न है। यह शोधकर्ता इस तथ्य पहुंचता है कि जिन रोगियों में फेफड़े का कैंसर घातक एवं तीव्र है उनमें जो चेन स्मोकिंग की बुरी आदत रही है। तो यहाँ आप जो है तो कई वर्षों खांसी के बाद आप समझ सकते हैं कि एक निष्कर्ष निकाला जा सकता है कि जो फेफड़े का कैंसर है वह धूम्रपान के कारण होता है। तो इसको आप देख सकते हैं कि कैसे स्पष्ट है कि आप जो यहाँ उदाहरण मैंने दिया आपको कि यहाँ पर भी आप देखिए तो जो फेफड़े का कैंसर जिसको होगा या हुआ है उसी का अध्ययन करना है। तो यहाँ तो स्वतंत्र चर घटित हो चुका है, सिगरेट का पीना स्वतंत्र चर था और फिर कैंसर होना ये उसका प्रभाव है, वो परतंत्र चर हो गया। तो ये तो घटित हो चुका है, इसलिए घटित होने के बाद तथ्यों के मध्य संबंधों का विश्लेषण किया सिगरेट और कैंसर का। तो वहाँ एक संप्रत्यात्मक संरचना विकसित करने के लिए हेरफेर किया, भाई कहाँ कौन मिलता है, यही स्वाभाविक हेरफेर या बदलाव है कि सैंपल उसका जो है अध्ययन के जो विषय हैं वे कहाँ मिलेंगे, कब मिलेंगे, कैसे मिलेंगे, उसको देखता है और उसके बाद वह एक शोध करता है और निष्कर्ष निकालता है कि जो सिगरेट पीने वाले लोग हैं उनके कारण कैंसर ज़्यादा होता है। तो इस तरह से आपने इसको देखा। अब इसके बाद थोड़ा सा आइए देखते हैं कि जो प्रयोगात्मक शोध है और कार्यात्मक शोध है उसमें अंतर कैसे होता है। दोनों में कभी-कभी कंफ्यूजन हो जाता है, इसलिए हमको यहाँ समझना चाहिए, कंफ्यूजन होना नहीं चाहिए, लेकिन अगर है तो आपको अंतर दूर करना चाहिए। देखिए यहाँ पर मैं बता रहा हूँ आपको कि जो प्रायोगत, प्रयोगात्मक और कार्योत्मक कार्योत्तर अनुसंधान है उसमें अंतर क्या है। पहला अंतर है प्रक्रिया का। देखिए जो पहला अंतर प्रक्रिया का है वह यह कहता है कि प्रायोगत, प्रयोगात्मक जो प्रक्रिया होती है वह तर्कसंगत होती है। जैसे यक्स है तब वाई है, ऐसी ही बात है ना कि मतलब आपने आ, सिगरेट पीने पिया कोई तो कैंसर हुआ, हाँ, ये तो प्रयोगात्मक अनुसंधान के अंतर्गत नहीं आया। यहाँ सिगरेट पिला के आप किसी को कैंसर नहीं करवा सकते हैं, बल्कि आप कुछ और भी देख सकते हैं। जैसे दवा देने से आ, उसकी जो बौद्धिक क्षमता है बढ़ी, तो यक्स है तब वाई है, दवा दी गई तो उसकी बुद्धि क्षमता बढ़ी, उसके सोचने की क्षमता बढ़ी। जबकि प्रक्रिया विषम है, जो प्रायोगिक प्रक्रिया तर्कसंगत होती है, जैसे यक्स है और तब वाई है, लेकिन जबकि इसकी प्रक्रिया अलग है, जैसे वाई है तब इसमें स्वतंत्र एक्स वन एक्स टू या कोई भी हो सकता है। ये प्रयोग कार्योत्तर अनुसंधान की बात है कि वाई है यानी प्रभाव मिला है, जो ये परिवर्तन आया है बच्चे में, बौद्धिक क्षमता या तार्किक विश्लेषण की क्षमता उसकी बढ़ी है, तो इसका कारण जो है उसके कई स्वतंत्र हो सकते हैं। जैसे उसको पढ़ाई गई तरीके हो सकते हैं, उसको दवा दी गया हो जो हो सकता है, या फिर पारिवारिक जो देख रेख हो सकता है। और दूसरी बात हेर फेर के संदर्भ में देखिए तो हेर फेर जो होता है प्रयोगात्मक अनुसंधान में होता है, इसमें नहीं होता है। इसमें मतलब वैसा हेर फेर नहीं हो सकता है। सैंपल सिलेक्शन में थोड़ा बहुत उसको आप वेरिएबल्स का हेर फेर यहाँ नहीं होता है। इसके बाद जो प्रतिचयन की बात करें, जो सैंपलिंग, तो आप जानते ही हैं कि सैंपलिंग बेसिक चीज़ है रिसर्च, साइंटिफिक रिसर्च का।
तो सैम, जो सैंपलिंग होती है, प्रयोगात्मक अनुसंधान में प्रतिचयन का आधार संयोग होता है। संयोग आप जानते हैं रैंडमाइजेशन होता है, उसमें आप ये देखना चाहते हैं कि जो भी ये सैंपल लिया जाएगा वह सैंपल पूरी तरह से अपने जो पॉपुलेशन का प्रतिनिधित्व करने वाला होगा, वह पूरी तरह से पॉपुलेशन का रिप्रेजेंटेटिव होगा। लेकिन जो यहाँ कार्यात्मक अनुसंधान में, जो कार्यात्मक अनुसंधान में प्रतिचयन का आधार है वह स्वयं चयन है। जैसे सिगरेट कैंसर रोगियों का अध्ययन करना है तो जितने कैंसर रोगी हुए आप उनके पास जाएंगे, आपके पास विकल्प नहीं है कि आप उसमें से रैंडमाइजेशन करेंगे। देखिए जैसे सिगरेट में सिगरेट से कैंसर यानी फेफड़े का कैंसर होने का अध्ययन करने के लिए जितने भी जहाँ भी फेफड़े के कैंसर से पीड़ित व्यक्ति मिलेंगे उन्हीं को प्रतिदंश मान लिया जाता है, यहाँ जाने की ज़रूरत नहीं होती है। और इसके बाद जो चौथा अंतर आप देखिए तो क्या है, चौथा अंतर इसके निष्कर्ष के लेकर के है कि जो प्राप्त निष्कर्षों के विषय में जो है, प्राप्त निष्कर्षों के विषय में जो विश्वास के स्तरों में अंतर होता है। आप जानते हैं प्रयोगात्मक अनुसंधान में जो प्राप्त निष्कर्ष होते हैं वो अधिक विश्वसनीय और वैध होते हैं, वैज्ञानिक होते हैं, क्योंकि इसमें जो है प्रयोज्यों का चयन संयोग विधि से होता है। आप संयोग रैंडमाइजेशन आप जानते हैं प्रोबेबिलिटी, तो उसके कारण जो वे समग्र के अधिक स्पष्ट प्रतिनिधि होते हैं अपने पॉपुलेशन के, जिसमें से वे लिए गए हैं अध्ययन की दृष्टि से, उसके वे ज़्यादा स्पष्ट प्रतिनिधि होते हैं। और इसके बाद बात करें तो अगली बात समझ में आएगी, जबकि जो कार्योत्तर अनुसंधान है इसमें परिणाम अधिक विश्वसनीय नहीं होते हैं, क्योंकि जो प्रयोजनों का यानी जो सैंपल में विषय हैं उनका चयन स्वचयन के आधार पर होता है और अतः वह जो समग्र का स्पष्ट प्रतिनिधि हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। जो स्वचयन है वो जरूरी नहीं है कि वो बिल्कुल रैंडमाइज्ड जैसे आप प्रयोगात्मक अनुसंधान में देखते हैं उस तरह से आप कहिए कि उस तरह से वह उसका प्रतिनिधित्व नहीं कर पाता है, कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता है, दोनों आदत दोनों बातें हैं। आप जबकि प्रयोगात्मक अनुसंधान में देखें कि वहाँ तो प्रतिनिधित्व ही मुख्य होता है कि जो प्रतिनिधि प्रतिदर्श अपने पॉपुलेशन का जितना अधिक रिप्रेजेंट करेगा उतना ही बेहतर उसका रिजल्ट आएगा जनरलाइजेशन के द्वारा। और पांचवा इसका जो अंतर है, चरों में कारणता के संबंध में की स्थापना के आधार पर अंतर है कि जो प्रायोगिक अनुसंधान के आधार पर दो चरों में व्याप्त कारणता के संबंध को स्पष्ट किया जाता है, जबकि कार्योत्तर अनुसंधान में जो स्थापित संबंध के विषय में कार्य कारण संबंध ज्ञात किया जाता है। इसको तो आप जानते ही हैं कि प्रायोगिक अनुसंधान के आधार जो होता है उसमें दो चरों में व्याप्त जो कार्य कारण उसकी स्थापना की जाती है, स्पष्ट किया जाता है। लेकिन जबकि कार्य का जो कार्योत्तर अनुसंधान है, Ex-Post Facto Research है, उसमें जो पहले से स्थापित संबंध है उसका विश्लेषण किया जाता है, उसको स्पष्ट किया जाता है। इसके लाभ अगर बात करें, कार्योत्तर अनुसंधान के लाभ भी हैं, मेरिट्स क्या है, इनके द्वारा एडवांटेजेस क्या क्या हो सकते हैं। इसमें आप देखिए तो पहला है विभिन्न चरों के मत ये साहचर्यात्मक संबंध का ज्ञान कराता है। जो विभिन्न चरें हैं उनमें जो एसोसिएटिव रिलेशन है कि एक के बढ़ने से दूसरा बढ़ता है, एक के घटने से दूसरा घटता है, या एक के घटने से दूसरा घट रहा है, बढ़ रहा है, रेसिप्रोकल या समानांतर जैसा भी संबंध हो, रेसिप्रोकल या प्रोपोर्शनल का। तो दूसरा है प्रायोगिक अनुसंधान की जो रचना में सहायता होती है। इसके द्वारा क्या होता है कि प्रायोगिक परिकल्पना की रचना में सहायता होती है, क्योंकि इस पोस्ट फैक्टो के द्वारा आपको जो कार्य कारण संबंध की स्थापना हो इसके उसके बारे में एक तर्काधार मिल जाता है कि क्या कैसे क्यों है। उसके बाद जो इसमें भविष्य कथन की क्षमता होती है कि इसके द्वारा जो आप अध्ययन किए कि गैस, भोपाल गैस कांड हुआ था, तो उस तरह की जो खतरनाक गैसें हैं उनके प्लांटों को लगाने के लिए अब पॉपुलेशन से कितनी दूर तक उनको रखना चाहिए, इस तरह के निष्कर्ष भविष्य कथन निकले उसी घटना के आधार पर, तो भविष्य कथन की क्षमता होती है। और प्रायोगिक विधि का यह आधार है, इसके द्वारा प्रायोगिक विधि को एक आधार मिल जाता है कि हाँ ऐसा हुआ था तो ये रिजल्ट आया था, अब हमको रिजल्ट कैसा चाहिए तो क्या करना चाहिए। इसमें नैदानिक अध्ययन में उपयोगी है। नैदानिक अध्ययन मतलब डायग्नोस्टिक जो स्टडी है, पहचान की जो अध्ययन है, उसमें यह उपयोगी है। तो इसकी कुछ कमियां भी होंगी, निश्चित रूप से हैं। तो इसकी कुछ सीमाओं को हम देखते हैं कि ये चरों के कारणता के संबंध में जो ज्ञान है, इसका जो चरों के कारणता है, चर क्यों हैं, कैसे हैं, उनके संबंध में ज्ञान में इसका अभाव है। और दूसरा है जो संबंधित चरों पर नियंत्रण का अभाव पाया जाता है, तो स्वाभाविक चीज़ है, स्पष्ट रूप से आप जान ही रहे Ex-Post Facto Research यानी घटना घट चुकी है, तो जब घटना घट चुकी है तो उसमें जो संबंधित चर है उस पर नियंत्रण कैसे आप करेंगे, उसका अभाव होना स्वाभाविक चीज़ है। और तीसरी है कि जो इसका निष्कर्ष है उस पर उसकी विश्वसनीयता पर अभाव होता है, इसको आपको स्वीकार करना पड़ेगा कि कभी-कभी अभाव भी हो जाता है, क्योंकि जो सैंपल है वो पॉपुलेशन का कितना रिप्रेजेंटेशन कर रहा है, जितना अधिक सैंपल किसी भी स्टडी में आप जानिए, आप कोई भी अध्ययन करेंगे कहीं भी कि जो सैंपल है जितना अधिक अपने पॉपुलेशन का रिप्रेजेंटेटिव होगा, यानी अपनी जनसंख्या का जितना अधिक मात्रा में प्रतिदर्श प्रतिनिधित्व करेगा उतना ही वो बेहतर होता है। और उसके बाद अपेक्षाकृत जो यह विषय अध्ययन पद्धति है, ये विषय अध्ययन पद्धति मानी जाएगी, क्योंकि इसमें आप जो होता है थोड़ा बहुत आप विषय के अध्ययन के बात करते हैं कि जो बीता हुआ विषय है, और समग्र का प्रतिनिधिकरण भी कमज़ोर होता है। ये तो मैंने आपको बताया है कि जो जो सैंपल लिया जाएगा वह पॉपुलेशन का टोटली जो रिप्रेजेंटेटिव होगा, ये पूरी तरह से सहमत नहीं है, कोई भी नहीं मान सकता। और इसके बाद इसमें वैध भविष्य कथन का भी अभाव होता है, इसके द्वारा आप वैलिड कोई प्रेडिक्शन नहीं कर सकते हैं। जो भविष्य में लागू हो। तो इस प्रकार से आज इसमें आपने कार्योत्तर यानी Ex-Post Facto Research के बारे में घटनोत्तर, कार्योत्तर या फिर आप इसको कई नामों से जानते हैं, नैमित्तिक तुलनात्मक शोध, सहसंबंधात्मक शोध का अध्ययन हमने किया। आप जो भी आपका कंक्लूजन हो, मेरे द्वारा बताया गया बा, बातें जो आपको पढ़ा समझा रहे हैं वो आपको ही पढ़ना है, कोई आपको पढ़ा नहीं सकता, आपको समझना है। स्व अध्ययन ही सबसे अच्छी विधि होती है। तो आप अपने स्व अध्ययन से मेरा निष्कर्ष, मेरा मेरे बारे में भी कुछ तुलनात्मक, आलोचनात्मक, तुलनात्मक हम नहीं कहेंगे, क्रिटिसिज्म कहेंगे कि आप मेरी जो शिक्षण विधाएं हैं उसके बारे में कुछ कहेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा। आप चैनल लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें, ये भी अच्छा लगेगा। धन्यवाद, नमस्कार।